तो class 9 की math के जितने भी important question है, NCRT के जितने भी important question है, अगर तुम इन question को अच्छे से कर लेते हो, मैं definitely कहरो हाँ, काफे बचे सोचेंगे भाई, NCRT पूरी पढ़ लिए, मैंने मैंने गलत कर दिया, नहीं, तुमने गलत नहीं करा, बट NCRT पढ़ने के साथ साथ, तुम इन question को बिलकुल भी skip करके मत जाना, क्योंकि यही question है, जो कि आपके exam में, आपको top करा सकते हैं, pass करा सकते हैं, या फिर आपको कुछ भी मानो, आपके पास जितना भी time है, इन question को, तो बिलकुल भी किसी भी condition में skip मत करना, बहुत जादा important है, तो start करेंगे आप लोग के सबसे पहल और एक्सल 1.5 के आपका पहले का 1st और 2nd, दूसरे का 2nd और 4th और 4th और 5 यह important है, और 1.6 में आपका पहले का यह वाले पार्ट और 2nd की यह वाले और 3rd के आपके 2nd और 4th वाले पार्ट, example आपके important है, 2, 3, 4, 6, 8, 9, 10, 15, 19, and 21, अब चलते हैं आपके second chapter में, second chapter में आपका ज 2.2 के 1st का 1st पार्ट कर लेना, 3rd, 4th कर लेना, 2.4 में पहला 4th, 3rd कोशन आपका उसका दूसरा और 4th कोशन आपका उसका पहला और 3rd और 5 कोशन कर लेना, 2.5 में आपके सारे कोशन important है, पहली बता दूसरे chapter आपका थूड़ा सा बड़ा chapter है, तो इसके अंदर आपके कोशन भी quantity जावो जादा है, इसके बाद आपका यहां पर 2.5 करता हम हुआ, एक्जामपल आपका है, 1, 3, 5, 7, 13, 14, 15, 18, 19, 20, 21, 23, and 25, ठीक है, चैप्टर नमबर 3, इसके अंदर आपके कोशन बहुत कम है, 3.2 के 1 और 2 का लेना, 3.3 के 1 और 2 का लेना, एक्जामपल नमबर 2 आपक का पहला और 2 और 2 और एक्जामपल है, आपका 1, 3, 5, 7, 8, 9, ठीक है, चैप्टर नमबर 5, 5.1 का आपका दो चाच है, और एक्जामपल नमबर 1 आपका बहुत इंपोर्टेंट है, चैप्टर नमबर 6, एक्सराइज 6.1, 1, 3, 4, 5, 6, 6, 2, 1, 3, 5, 6, और एक्जामपल है, आप का 2, 3, 4, 5, मैं पहली कहा रहा हूँ आप सभी लोगों से, कि क्लाश 10 में हम लोग कहर मचा देंगे, प्लीज मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि क्लाश 10 फुल हम लोग एकदम स्टार्टिंग से स्टार्ट करेंगे, ना आपको किसी चीज़ की चिंता होगी, ना पीड चैप्टर नमबर 6 पे 6.1, 13456, 6.2, 1356, एक्जामपल 2345 और चैप्टर नमबर 7 आपका 7.1 इसका है आपका 23678 और 7.2, 2456, 7.3, 145 और एक्जामपल आपका 367 और 8 अब चलता है आपके चैप्टर नमबर 8 पे, थियोरम 8.4 और 8.7 बहुत जादे इंपोर्टेंट है 8.1 का 1, 1, 2, 4, 6, 9, 10, 12, एक्जामपल आपका यहां पे, चोथा और पांचवा, चैप्टर नमबर 10, थियोरम 10.1, एक्जामपल आपका 10.4 का 1, 2, 3, 4 और 10.5 का आपका 1, 2, 13, एक्सेप्ट मतब एक से लेकर के 13 तक सारे कोशन करना है लेकिन उसमें से 9 और 11 कोशन हटा देना, आपको कम टाइम के अंदर सारे कोशन बता रहूँ ना, हमारे सारी वीडियो क्लास 10 की बहुत कम टाइम के अंदर, जादा से जादा माटिरियल को ग्रैब करने पे होंगी, तो समय बचाना है, आपको PDF चाहिए और बेस्ट कॉंटेंट चाहिए, तो प्लीज मेरी रिक्वेस 13.3, 3, 4, 6, 7, 8, 13.4, 2, 5, 6, 9, 13.7, 3, 4, 6, 7, 9, 13.8, 1, 3, 4, 7, 8, 9, 10, एक्जामपल है, आपका 17, 18, 19, 15, 16, 7, 8, 9, 10, 4, और 5, यह आपके बहुत इंपोर्टन है, अब आता आपके चैप्टर नबर 14 पे जोगी है, आपका 14.2, 1, 2, 4, और 14.3, 24, 8, 6, 9, एक्जामपल आपका 7, तो यहाँ पर आपके जितने भी important question थे class 9 के math के, वो complete होते हैं, जितने कम time के अंदर आज यह complete हुआ है, science का भी तुम्हें EC चानल पर मिल जाएगा, SSD का भी तुम्हें EC चानल पर मिल जाएगा, और class 10 की शुरुआत तो हम लोग फारू तरीके से खारेंगे, इसलिए करनो आज आजो को subscribe को ठीके धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपका यहां तक पहुंचे और comment box